Welcome back, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Indian army studio पर। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है आज का दिन है संडे और दोस्तों संडे में दोस्तों होता है स्पेशल क्लास 50 क्वेश्चन का। तो आज हम लोग लेकर आ चुके मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन जो कि दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों आज के वीडियो आप लोग मिस मत करना। तो देखो हमारे first question question number one पे पूछा है Amartya Sen got Nobel Prize in which year. जो अमर्त्य सेन है दोस्तों इनको किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार मिला था? अगर आपको पूछा है किस क्षेत्र में, तो देखो वो क्षेत्र हो जाए दोस्तों इकोनॉमिक्स, और कितने साल में, तो देखो अमर्त्य सेन के दोस्तों नोबेल प्राइज जो मिला था मिला था 1998 पर। और अगर आपको पूछा है दोस्तों 2019 पे किसको मिला था, तो देखो इस पे मिला था दोस्तों अभिजीत बैनर्जी को। और अगर आपको पूछा जाए दोस्तों 1979 में किसे मिला था, तो देखो 1979 में मिला था दोस्तों मदर टेरेसा को। किस क्षेत्र में, तो देखो मदर टेरेसा को मिला था दोस्तों शांति में। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और आपको तो पता होगा जो एशिया में दोस्तों सर्वप्रथम एशिया में दोस्तों सबसे पहला जो नोबेल प्राइज मिला था वो मिला था 1913 को। किसको तो मिला था दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर को। तो चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे पूछा है the first Muslim ruler of Delhi was, Delhi का जो पहला मुस्लिम शासक था, तो आपको जल्दी से बताना इसका आंसर क्या होगा। दिल्ली का जो पहला मुस्लिम शासक था, तो देखो ये कौन होगा? हाँ दोस्तों जैसे कुतुबुद्दीन ऐबक। और अगर आपको पूछा है दोस्तों जो गुलाम वंश है दोस्तों इसका स्थापना स्थापना जो किसने किया था, देखो वो किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और दोस्तों जो कुतुबुद्दीन ऐबक है दोस्तों इनकी मौत कैसे हुई थी, तो देखो इनकी मौत दोस्तों घोड़े से गिर कर हुई थी पोलो गेम खेलने से। तो चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे पूछा है who founded the Gupta empire, जो गुप्त साम्राज्य है दोस्तों इसकी स्थापना किसने की है, तो देखो जो गुप्त साम्राज्य था दोस्तों इसका जो स्थापना किया किया था श्री गुप्ता ने। आपको तो मालूम होगा जो आर्य समाज है दोस्तों इसका किसने किया है, तो देखो जो आर्य समाज है इसका किया दयानंद सरस्वती ने। और ब्रह्म समाज का तो मालूम है दोस्तों किया था राजा राममोहन राय ने। और सबसे इजी है दोस्तों बुद्धिस्ट किसने किया, तो देखो जो बुद्धिस्ट धर्म है दोस्तों इसका जो संस्थापक है वो जाते हैं कौन, हाँ दोस्तों गौतम बुद्ध। तो चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो देखो दोस्तों हमारे क्वेश्चन नंबर फोर पे पूछा है which rules build the Ellora temple, आपको बताना पड़ेगा जो इलोरा मंदिरों का निर्माण है दोस्तों ये किस नियम से हुआ है। तो आप लोग जल्दी से लाइव चैट पे इसका आंसर बताइए। तो देखो जिन्होंने लाइव चैट पे इसका आंसर ऑप्शन सी राष्ट्रकूट बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फाइव पे पूछा था capital of Tipu Sultan is, Tipu Sultan की राजधानी था। तो जल्दी से आप लोग लाइव चैट बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो दोस्तों जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया बिल्कुल सही है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाए दोस्तों ऑप्शन ए।
तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे पूछा है which country of the world is the largest producer of tea विश्व में कौन सा देश चाय सबसे ज़्यादा अधिक उत्पादन करता है? तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी चाइना यानी कि चीन दिया, बिल्कुल सही है। चीन दोस्तों जो टी है सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। तो देखो दोस्तों जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इस पे पूछा है what is the type of jhum जो झूम है वो एक प्रकार का है तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका answer option B agriculture farming type किसी खेती का प्रकार दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट को। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर एट पे क्या पूछे, इस पे पूछा है blue revolution is related to which of the following जो नीली क्रांति है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो देखो जो नीली क्रांति है दोस्तों ये मत्स्य उत्पादन मत्स्य पालन से संबंधित है, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर है ऑप्शन बी। तो चलिए बढ़ते हैं next question question number nine की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन पे पूछा है which of the following is not an ore of iron mineral निम्नलिखित में से दोस्तों कौन लौह खनिज का अयस्क नहीं है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर। जल्दी से आप लोग कमेंट कर बताइए। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी लिग्नाइट दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी लिग्नाइट। तो next question question number ten. तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा है which of the following minerals are known as black lead and plumbago आपको बताना पड़ेगा निम्नलिखित में से कौन सा खनिज है काला सीसा तथा प्लम्बगो के नाम से जाना जाता है। तो आपको जल्दी से लाइव से बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी ग्राफाइट दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी ग्राफाइट। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा गया है in which Indian state is Jodhpur city located. जो जोधपुर है दोस्तों ये इंडिया का कौन सा स्टेट पर दोस्तों लोकेटेड है, आपको बताना पड़ेगा। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग लाइक में बताइए इसका आंसर क्या होगा। उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, राजस्थान। हाँ दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी राजस्थान, यानी कि दोस्तों जो जोधपुर सिटी है दोस्तों ये दोस्तों कहाँ पर है, तो दोस्तों ये हो जाता है ऑप्शन डी राजस्थान पर। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या पूछा गया, सब पूछा गया है संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी में कुल कितने सदस्य थे। तो आपको बताना पड़ेगा जो संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी है दोस्तों इसमें कुल कितने सदस्य थे। जल्दी से आप लोग लाइक बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो वहाँ पर दोस्तों कुल सदस्य थे सात, यानी इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी सात। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर पूछा गया है Sardar Sarovar project is on which river. तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग लाइक में बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसको जो आंसर है वो हो जाता है ऑप्शन डी गंगा, यानी कि दोस्तों तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन डी गंगा। तो next question question number fourteen. तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या पूछा गया, सब पूछा गया है सबसे पहले चांद पर किस देश का मनुष्य को भेजा गया था, तो आपको बताना पड़ेगा which country send man to the moon first. तो जल्दी से आप लोग लाइक में बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
तो दोस्तों देखो इसका जो आंसर है वो हो जाता है ऑप्शन डी यूएसए। यानी कि दोस्तों जो मून पर दोस्तों अगर आपको पूछा है मून पर दोस्तों कौन सा मनुष्य, कौन सा देश का मनुष्य का सबसे पहला भेजा गया था, तो दोस्तों वो हो जाता है ऑप्शन डी यू. यानी कि दोस्तों फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो चलिए दोस्तों बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग लाइक बताइए। Joule is the unit of which of the following. तो आपको बताना पड़ेगा दोस्तों जो जूल है दोस्तों निम्नलिखित में से किसकी इकाई है, जल्दी से आप लोग लाइक बताइए। देखो दोस्तों ऑप्शन ए पर है एनर्जी, ऑप्शन बी पर है वर्क, ऑप्शन सी पर है ए एंड बी और दोस्तों ऑप्शन डी पर है टेम्परेचर। तो दोस्तों जो जूल है दोस्तों वो देखो जो एनर्जी है दोस्तों इसका भी इकाई है और दोस्तों वर्क का भी। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, इसका जो आंसर है वो हो जाता है option C A and B. यानी कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option C A and B. तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा गया है the largest tea producing state in India is, Bharat में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादक वाला राज्य कौन सा है? आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, पश्चिम बंगाल, बिहार, आसाम, उड़ीसा। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा आपको लाइव में बताना पड़ेगा और वीडियो के एंड में भी कमेंट करके बताना पड़ेगा। तो चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में पूछा गया है जो विक्टोरिया मेमोरियल है दोस्तों कहाँ पर स्थित है, यानी आपको बताना पड़ेगा where is the Victoria Memorial located. तो जल्दी से आप लोग बताइए दोस्तों where is the Victoria Memorial located. तो दोस्तों देखो ऑप्शन ए पर है लखनऊ, कानपुर, कोलकाता, गोवा। तो दोस्तों जो विक्टोरिया मेमोरियल है दोस्तों ये हो जाता है ऑप्शन सी कोलकाता पर। Next question, question number eighteen. तो देखो क्वेश्चन नंबर एटीन में पूछा गया है which river originates in Amarkantak. तो जल्दी से आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, गोमती, महानंदी, गोदावरी, नर्मदा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी नर्मदा। यानी कि दोस्तों सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option D Narmada. Next question, question number nineteen. देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर पूछा गया है with which sport is the Durand Cup related. जो दुरंत कप है दोस्तों ये किस खेल से संबंधित है? तो आपको बताना पड़ेगा किस खेल से संबंधित है, बैडमिंटन, फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस। तो जल्दी से आप लोग बताइए दोस्तों ये कप कौन सा खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित हो जाता है ऑप्शन बी फुटबॉल से, यानी कि इसका आंसर हो जाता है option B football. Next question, question number twenty. तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा गया है heavy water is manufactured by, भारी जल का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग लाइक में बताइए। तो दोस्तों देखो इसका जो आंसर है वो हो जाता है ऑप्शन ए, यानी कि दोस्तों बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option A. Next question, question number twenty two. तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा कठोर जल है?
Which of the following is hard water? तो जल्दी से आप लोग बताइए दोस्तों which of the following is hard water. देखो ऑप्शन ए पर है हेवी वाटर, ऑप्शन बी पर है सी वाटर, ऑप्शन सी पर है दोस्तों अशुद्ध जल और दोस्तों ऑप्शन डी पर है नल का पानी। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो जाए दोस्तों ऑप्शन बी सी वाटर, यानी कि दोस्तों sea water of the following is hard water. Next question, question number twenty three. तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में पूछा गया है which of the following is lightest, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे हल्का है। तो आपको लाइव चैट बताना पड़ेगा दोस्तों निम्नलिखित चारों ऑप्शन में से दोस्तों कौन सा सबसे हल्का है। तो दोस्तों वो हो जाता है option A H two O, यानी कि दोस्तों H two O of the following is light. After how many years the Olympic games are held? Olympic खेलों का दोस्तों जो आयोजन है दोस्तों कितने वर्षों के बाद किया जाता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों। तो देखो जो ओलंपिक खेल है दोस्तों चार वर्ष के बाद किया जाता है, यानी कि इसका आंसर है option C. Next question, question number twenty five. तो देखो दोस्तों इस पे पूछा है जो कचारी जनजाति है दोस्तों इसका संबंध किस राज्य से है। The Kachari tribe belongs to which state. तो देखो तो कचारी दोस्तों जनजाति है दोस्तों इसका जो आसाम राज्य से संबंध है, यानी कि इसका आंसर है ऑप्शन सी। तो दोस्तों देखो जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है इसमें पूछा है first world cup cricket was played, जब सर्वप्रथम दोस्तों जब विश्व कप है दोस्तों ये कब खेला गया था, आपको बताना पड़ेगा। जल्दी से आप लोग लाइव बताइए दोस्तों। तो देखो ये जो खेला गया था दोस्तों 1975 में, यानी कि इसका आंसर है ऑप्शन बी। तो दोस्तों तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27 को। तो देखो इस पे पूछा है दोस्तों जो महाराष्ट्र का दोस्तों संबंध है आपको बताना पड़ेगा, जल्दी से आप लोग लाइव बताइए। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया दोस्तों सही है दोस्तों, इसका आंसर है option C. Next question, question number twenty eight. तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर पूछा है कानपुर पर हुए दोस्तों जो अठारह सौ सत्तर पर विद्रोह हुआ था इसका नेता कौन था। बहुत ही इजी है, इसका नेता था दोस्तों नाना साहेब, यानी कि ऑप्शन बी हो जाता है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। तो दोस्तों देखो इस पे पूछा है the constitution of which country will take the provision of fundamental duties. जो मौलिक कर्तव्य का प्रावधान है दोस्तों किस देश के दोस्तों संविधान से लेंगे, आपको बताना पड़ेगा। तो दोस्तों वो जाता है रूस, यानी कि इसका जो आंसर है वो जाता है ऑप्शन सी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी को। तो दोस्तों देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी में पूछा है the hardness of water is due to the presence of, जल का दोस्तों जो कठोरता है डैश की उपाधि के कारण होता है, आपको जल्दी से बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका answer option C magnesium bicarbonate दिया दोस्तों सही है, इसका आंसर है ऑप्शन सी मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। तो देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पर पूछा गया है निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। तो आपको बताना पड़ेगा दोस्तों जो निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन को दोस्तों आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा आपको लाइव चीजें बताना पड़ेगा। तो दोस्तों इसका आंसर होता है ऑप्शन बी प्लीहा, यानी कि दोस्तों इकतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
देखो दोस्तों next question question number thirty two में क्या पूछा गया इस पर पूछा गया दोस्तों who propounded the theory of drain तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लोग लाइक बताइए दोस्तों। हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही बोला, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी दादा भाई नौरोजी। यानी कि दोस्तों बत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Next question question number thirty three. तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में पूछा गया है, इस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता। यानी कि आपको बताना पड़ेगा name the vitamin that is not found any non vegetarian food. तो जल्दी से आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Vitamin B twelve, vitamin C, vitamin D या दोस्तों विटामिन के। तो दोस्तों इस विटामिन का नाम हो जाता है option B, option C vitamin D. यानी कि दोस्तों इसका जो आंसर है वो क्या होगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी विटामिन डी। तो दोस्तों जो तैतीस नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन सी विटामिन डी। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में पूछा गया है the first country to launch any space vehicle is, किसी भी अंतरिक्ष यान को लॉन्च करने वाला पहला देश कौन सा है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लोग अच्छे बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और वीडियो के एंड में भी आप लोग कमेंट करके जरूर बताना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Next question, question number thirty five. तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पर पूछा गया है which is the longest cell in the human body, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो दोस्तों इसका आंसर डिस्कस करने से पहले हम लोग आपको बताएंगे, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ लाइक कर लो, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दोस्तों हम लोग रोज आठ बजे से इस चैनल पर लाइव क्लास लाते रहते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दो या तीन फ्रेंड से दोस्तों वीडियो को शेयर कर देना। और जल्दी से आप लोग अच्छे बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो इसका जो आंसर होगा वो हो जाता है ऑप्शन सी नर्व सेल, यानी कि पैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाता है option C. Next question, question number thirty six. तो देखो हमारे next question, question number thirty six पे पूछा है who among the following was sent by Ashoka to Sri Lanka speech Buddhism. तो आपको बताना पड़ेगा जो बुद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए अशोक ने श्रीलंका में निम्नलिखित में से किसे भेजा था। तो देखो जल्दी से आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग अच्छे बताइए। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी सिर से नहीं दिया बिल्कुल सही है, इसका जो आंसर है वो जाता है ऑप्शन डी। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे पूछा है outside India Buddhist was first accepted. तो आपको बताना पड़ेगा भारत के बाहर दोस्तों जो बुद्ध धर्म है इसको दोस्तों सबसे पहले स्वीकार किसने किया था। तो देखो इसके इसको जो सबसे पहले स्वीकार किया था दोस्तों वो देश हो जाता है श्रीलंका, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी दिया बिल्कुल सही है। तो चले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ओर।
तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे पूछा है the layer of atmosphere nearest to earth is called, पृथ्वी के सबसे जो दोस्तों पृथ्वी के सबसे पास की वातावरण की परत का दोस्तों यह क्या कहा जाता है, आपको जल्दी से आपसे बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो पृथ्वी के दोस्तों सबसे पास की जो वातावरण की परत है इसे कहा जाता है ट्रोपोस्फियर, यानी जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे पूछा है हु रोट आईने अकबरी, जो आईने अकबरी है दोस्तों ये किसने लिखा है? तो देखो आईने अकबरी लिखा है दोस्तों अबुल फजल ने। अगर आपको पूछा है दोस्तों हुमायूं नामा किसने लिखा है, तो देखो ये हुमायूं नामा लिखा है दोस्तों गुलबदन बेगम ने। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन है फोर्टी की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन है फोर्टी पे पूछा है the revolt of 1857 at Lucknow was led by, तो आपको बताना पड़ेगा लखनऊ में दोस्तों अठारह सौ सत्तर में विद्रोह का नेतृत्व किसने दिया था? तो देखो इस विद्रोह का दोस्तों जो नेतृत्व दिया था आपको जल्दी से बताना पड़ेगा कौन था। तो देखो हो जाता है बेगम ऑफ अवध, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर अवध की बेगम दिया बिल्कुल सही है, इसका जो आंसर है हो जाता है ऑप्शन ए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन है फोर्टी वन की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन है फोर्टी वन पे पूछा है after leaving the Congress Subhash Chandra Bose formed in 1939 his own party name. 1939 में दोस्तों गठित कांग्रेस सुभाष चंद्र बोस दोस्तों छोड़ने के बाद उन्होंने जो खुद की पार्टी बनाई थी दोस्तों उसका नाम क्या है? तो देखो दोस्तों उन्होंने जो खुद की पार्टी बनाई थी उसकी नाम हो जाता है फॉरवर्ड ब्लॉक, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन है फोर्टी टू की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन है फोर्टी टू पे क्या पूछा है, इस पे पूछा है the Aligarh Muslim University was establish by, जो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय दोस्तों किसके द्वारा स्थापित किया गया है? बहुत ईजी क्वेश्चन है, तो आप लोग जल्दी से बताइए दोस्तों जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो देखो ये दोस्तों स्थापित किया गया है सर सैयद अहमद खान के द्वारा, कब? 1875 में अलीगढ़ पर। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन है फोर्टी थ्री की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन है फोर्टी थ्री पे पूछा है which of the following pair about the leader and country of world war two is wrongly match. द्वितीय विश्व युद्ध के दोस्तों कौन से युद्ध नेता उनके देश के बारे में दोस्तों गलत है? तो आप लोग जल्दी से इस क्वेश्चन को पढ़ो और इसका आंसर जल्दी से लाइव से बताइए। तो देखो जो दोस्तों निम्नलिखित में से नेता उनके देश के बारे में गलत है वो जाते हैं option C Franklin D Roosevelt and दोस्तों इंग्लैंड। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टी फोर की ओर। तो देखो इस पे पूछा है the Boston Tea Party took place in, Boston चाय पार्टी किस वर्ष हुई? तो देखो ये बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, ये हुई थी 1773 में, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी दिया बिल्कुल सही है। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टी फाइव की ओर। तो देखो इस पे पूछा है the international date line is located in the ocean, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा डैश महासागर में स्थित है। तो आपको बताना पड़ेगा ये जो अंतर्राष्ट्रीय दोस्तों तिथि है रेखा ये कौन सा महासागर पर स्थित है? देखो ये प्रशांत महासागर पर स्थित हो जाता है, यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए।
तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो देखो इस पे पूछा है who is the author of Rajatarangini जो राजतरंगिनी है इसका लेखक कौन है? तो देखो जो राजतरंगिनी है दोस्तों इसका लेखक हो जाता है, इनमें से जो ऑप्शन है वो हो जाता है ऑप्शन डी नन। तो देखो जो राजतरंगिनी है इसका लेखक हो जाता है Kalhana. Next question question number forty seven. तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे पूछा है which of the following goes to the state of spice निम्नलिखित में से किसे दोस्तों जो मसालों का प्रदेश कहा जाता है? आपको जल्दी से आपसे बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो देखो निम्नलिखित में से दोस्तों जिसे मसालों का प्रदेश कहा जाता है वो जाता है ऑप्शन बी, ऑप्शन ए केरला। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की ओर। तो देखो इस पे पूछा है where is Jawahar tunnel located जो जबर सुरंग है दोस्तों ये कहाँ पर स्थित आपको बताना पड़ेगा। तो देखो जबर जो सुरंग है दोस्तों ये स्थित कहाँ पर है? तो देखो ये स्थित है जम्मू एंड कश्मीर में, यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पे पूछा है free kick is related to which sport जो फ्री किक है दोस्तों ये कौन कौन सा खेल के साथ संबंधित है? देखो बहुत इजी क्वेश्चन है, संबंधित हो जाता है फुटबॉल के साथ, यानी कि free kick is related to which sport वो है फुटबॉल। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे पूछा है what is measured by wind speed हवा की गति किससे मापा जाता है? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करें जरूर बताना जो हवा की गति है दोस्तों यह किससे मापा जाता है। तो।